Hello everyone, welcome to my channel Ngastrovisions. आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि Capricorn sign यानी कि मकर राशि के लोगों में कौन-कौन सी खूबियां होती हैं, उनके ट्रेट्स क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या उनकी क्वालिटीज होती हैं जो कि सिर्फ उन्हीं में पाई जाती हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, मकर राशि और कुंभ राशि के लॉर्ड शनि देवता हैं। शनि देवता को वैदिक ज्योतिष में न्यायाधीश का रूप बताया जाता है। न्यायाधीश यानी कि जज माना जाता है। हमारे अच्छे बुरे कर्मों का फल जो है वो शनि हमें दुख परेशानियों के रूप में देते हैं। मकर राशि भी शनि प्रधान राशि है, इसलिए ये लोग लंबे कद काठी के और बहुत ही हार्डवर्किंग, बहुत ही मेहनती होते हैं। इन लोगों में अपनी पहचान बनाने की बहुत ज्यादा इंटेंसिटी होती है। बहुत कोशिश करते हैं और बहुत मेहनत करते हैं और इसमें कामयाब भी होते हैं। बहुत रिस्पॉन्सिबल जो राशि कही गई है वो मकर राशि कही गई है, क्योंकि इसके देवता जो हैं, जिसको जो इसके लॉर्ड हैं शनि देवता, उन्हें न्याय का देवता कहा जाता है। तो मकर राशि के लोग भी उसी तरह से न्याय पसंद, बहुत ज्यादा मेहनती, बहुत ज्यादा डेडिकेटेड, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन्ड होते हैं। ये बहुत निडर भी होते हैं, बहुत अच्छे मैनेजर भी माने जाते हैं, क्योंकि ये हर चीज को मैनेज करना इनके लिए बाएं हाथ का खेल है। ये बहुत ज्यादा एम्बिशियस होते हैं और ये ऐसी एक्टिविटीज को चुनते हैं जिस फील्ड में बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करना पड़े और हार्ड वर्क करने के बाद ये टॉप पर पहुंचना बहुत पसंद करते हैं। बहुत सारे जिम्मेदार लोगों में इनका शुमार होता है, क्योंकि ये अपने हर कार्य या अपने वर्क प्लेस या अपनी फैमिली या पर्सनल लाइफ में हर कोई काम को बहुत ही जिम्मेदारी, बहुत ही रिस्पॉन्सिबल तरीके से निभाते हैं। मकर राशि के लोगों का नेचर जो होता है वो बहुत ही दृढ़ होता है और इनमें काफी एग्रेशन भी होता है। इन्हें किसी के बंधन में बंध के रहना अच्छा नहीं लगता, ये उसमें घुटन महसूस करने लगते हैं, क्योंकि इनको किसी भी चीज या किसी भी इंसान से दबकर रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है।
इनमें एक ऐसी भी फीलिंग्स होती हैं जिससे ये समझते हैं कि इन्हें बहुत सारी जानकारी है, ये बहुत कुछ जानते हैं। मतलब इनका लॉजिक सेंस बहुत स्ट्रांग होता है और इन्हें इलॉजिक बातें जो होती हैं वो बिल्कुल भी ना पसंद होती हैं, ना ही ये उन्हें एक्सेप्ट कर पाते हैं। डिसिप्लिन में रहना इन्हें बहुत पसंद होता है, इस वजह से इन्हें कभी-कभी घमंडी भी माना जाता है। लेकिन ये काफी सॉफ्ट हार्टेड, विनम्र, बहुत ही ओपन माइंडेड जिसे कहते हैं वो होते हैं, बहुत खुले विचारों के। लेकिन ऐसा भी है कि अगर इन नॉर्मली इन्हें गुस्सा नहीं आता, लेकिन बहुत शांत रहते हैं, लेकिन जब क्रोधित हो जाते हैं या बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाए तो इन्हें शांत करने में भी काफी समय लग जाता है। मकर राशि के लोग अपने वर्क के प्रति बहुत ज्यादा डेडिकेटेड होते हैं, बहुत समर्पित तरीके से हर जिम्मेदारी को पूरे टाइम से पूरे करना इनकी खासियत होती है। ये एक समय पर बहुत सारे कार्य, बहुत सारे वर्क्स, बहुत सारे एक्टिविटीज एक साथ करने के काबिल होते हैं, बहुत इनमें क्षमता होती है, क्योंकि इनकी मेमोरी, इनकी याददाश्त भी बहुत स्ट्रांग होती है। इन्हें अपनी सक्सेस, अपनी प्रॉस्पेरिटी पाने के लिए बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है और ये करते भी हैं, क्योंकि इन्हें शॉर्टकट का रास्ता अपनाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इनकी जो पहचान होती है वो एक कर्मठ कर्मचारी के रूप में की जाती है। ये किसी भी काम को अपने हाथ में लेने से पहले अपना पास्ट, अपना फ्यूचर, अपना प्रेजेंट सब पता लगाकर फिर ही उस काम को अंजाम देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते हैं। मकर राशि के लोग काफी रोमांटिक और अपने प्रेम और परिवार के प्रति समर्पित भी होते हैं। ये बहुत जल्दी किसी भी टाई अप में, किसी भी बंधन में बनते नहीं है, लेकिन जिसके प्रति ये बन जाए या जिनके साथ इनकी अटैचमेंट हो जाए, फिर ये उसके प्रति पूरी निष्ठा और पूरी वफादारी रखते हैं। परिवार के लोगों की हर जरूरत को पूरा करना इनका सबसे पहला सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो ये मानते हैं और उसे करते भी हैं।
ये एक्शन ओरिएंटेड लोग होते हैं। ये अपने वर्ड्स से किसी की आ, मदद नहीं कर सकते या किसी अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते, लेकिन अपने कर्मों के द्वारा, अपने एक्शंस के द्वारा ये सामने वाले के लिए जो भी फील करते हैं वो दर्शाते हैं। इन्हें नेचर से भी बहुत ज्यादा लगाव होता है। नेचर के सीन्स, नेचर में रहना इन्हें बहुत पसंद होता है। म्यूजिक एंड आर्ट इनके फेवरेट, इनकी फेवरेट हॉबीज होती हैं, जो कि इन्हें आ, कुछ ना कुछ वीनस से रिलेटेड बनाती हैं, क्योंकि मकर राशि के लोगों के लिए शुक्र एक योग कारक ग्रह माना जाता है। तो ये थी आ, मकर राशि के लोगों के बारे में जानकारी। आई होप कि आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगले वीडियो तक good bye and God bless you all.